के बारे में चर्चा करेंगे। कंपनी के बारे में कुछ जानकारी आपको दे दें। KRBL जो है बासमती चावल का एक्सपोर्ट करने वाली देश की सबसे बड़ी कंपनियों में से एक है। 90 देशों में इनका बासमती चावल का एक्सपोर्ट का कारोबार है। भारत में India Gate एक जाना माना नाम है बासमती चावल के ब्रांड में, और देश भर में 500 से ज़्यादा डीलर्स और डिस्ट्रीब्यूटर्स इस कंपनी के साथ हैं। हमारे साथ Ashish Jain जी जुड़ गए हैं। बहुत बहुत स्वागत आशीष जी आपका ET Now Swadesh पर। नतीजों से करते हैं शुरुआत। काफ़ी अच्छे नतीजे इस बार देखने को मिले हैं। हमने देखा जो रेवेन्यू है वो करीब 21 परसेंट बढ़ा है, एबिटा जो है वो भी 20 परसेंट ऊपर है, प्रॉफिट हमने करीब 16-17 परसेंट बढ़ते हुए देखा है। आ, मैं ये जानना चाह रहा हूं कि ये जो ग्रोथ आई है इस क्वार्टर में काफ़ी अच्छी तेजी, क्या ये एक्सपोर्ट लेड ही है? मोमेंटम कौन-कौन सी ज्योग्राफी से देखने को मिल रहा है आपको?
जी धन्यवाद। मोमेंटम हमें दोनों ही ज्योग्राफी से देखने को मिल रहा है। जो हमारी डोमेस्टिक सेल है वो इस क्वार्टर 47% बढ़ी है over same quarter last year, और एक्सपोर्ट्स जो पिछले क्वार्टर के मुकाबले 4% कम थे, लेकिन जो इससे पहले वाला क्वार्टर था जो मार्च 22 में खत्म हुआ, उसके कंपैरिजन में सेल्स एक्सपोर्ट में 73% अप हैं। तो इस तरह दोनों ही जगह सेल्स ग्रोथ आ रही है। इसके पीछे दो तीन कारण हैं। एक तो ये है कि राइस के जो भाव हैं मार्केट में ये अभी ऊपर हैं, उसका बेनिफिट सारी राइस कंपनीज को मिल रहा है। सेकंड ये भी है कि बासमती की डिमांड भी काफी स्ट्रांग है दोनों डोमेस्टिक मार्केट में और एक्सपोर्ट मार्केट
बिल्कुल, काफ़ी अच्छी डिमांड है और प्राइसेस भी हम देख रहे हैं बढ़े हैं, लेकिन बासमती में तो बिजनेस काफ़ी आपने बताया कि फेवरेबल दिखाई दे रहा है, लेकिन नॉन बासमती सेगमेंट की अगर बात करें वहां परफॉर्मेंस कैसा रहा है? हम ये जानते हैं कि आपके कुल रेवेन्यू का एक छोटा हिस्सा नॉन बासमती से आता है, लेकिन पहले जो चर्चा हुई है आपकी तरफ से जो बातें आई हैं उसमें ये समझ में आता है कि आप वहां उस सेगमेंट पर फोकस कर रहे हैं। किस तरह के प्लान्स हैं नॉन बासमती सेगमेंट के लिए?
जी बिल्कुल, आपने ठीक कहा। इसमें आ, हमारा मानना ये है कि बासमती और नॉन बासमती दोनों के जो कंज्यूमर्स हैं वो चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा राइस पैकेज फॉर्म में कंज्यूम हो। India Gate और KRBL का अपना एक बिजनेस मॉडल है जिसमें हम राइस को एज करते हैं, मतलब हम राइस अपनी इन्वेंट्री में स्टॉक करते हैं काफी महीनों और सालों तक ताकि उस राइस की क्वालिटी बढ़े। अभी तक हमारी मेन प्रेजेंस डोमेस्टिक मार्केट में बासमती में है, लेकिन आ, हमने मार्केट में जो सर्वे किए उससे ये लगा कि नॉन बासमती के कस्टमर्स भी India Gate की क्वालिटी खाने के लिए बहुत इच्छुक हैं, इसलिए हम नॉन बासमती की तरफ फोकस कर रहे हैं। इसके लिए हम नए प्लांट्स लगा रहे हैं इंडिया में 3 जगह, और हमारा आइडिया ये है कि अगले 2 साल में हम हमारी प्रेजेंस नॉन बासमती में काफी बढ़ जाएगी डोमेस्टिक मार्केट में।
एक अंदाजा दे पाएंगे किस तरह का कंट्रीब्यूशन ये नॉन बासमती सेगमेंट जो है ये आपके कुल सेल्स में या कुल रेवेन्यू में कर पाएगा आने वाले दिनों में?
हमारा अनुमान यह है कि करीब 10% हमारे रेवेन्यू का अगले दो तीन साल में नॉन बासमती से आएगा।
तक आने की उम्मीद है। बिल्कुल, आपने यहाँ पर बात अभी की कि आप कुछ प्लांट्स लगा रहे हैं नॉन बासमती सेगमेंट को आगे बढ़ाने के लिए। मेरा अगला सवाल आपके कैपेक्स प्लान से जुड़ा ही था। किस तरह के प्लान्स आपने बनाए हुए हैं पूरे फाइनेंशियल ईयर्स के लिए, ईयर के लिए, और चाहे वो बासमती सेगमेंट हो या नॉन बासमती सेगमेंट है, कोई एक्सपेंशन प्लान आप हमारे साथ शेयर करना चाहें?
जी जरूर। हम अभी तीन नए प्लांट्स बनाने के प्रोसेस में हैं। एक प्लांट गुजरात में है, एक प्लांट मध्य प्रदेश में डेवलप होगा और एक कर्नाटका में। इसमें जो कर्नाटका में प्लांट है वो 100% नॉन बासमती को केटर करेगा। इन तीनों प्लांट्स के लिए हमने करीब 200 करोड़ एलोकेट किया है, जिसको कंपनी अपने खुद के रिजर्व से फंड करेगी।
ओके, तो 200 करोड़ तक का एक्सपेंस जो आप खुद फंड करने वाले हैं। आपने यहाँ पर जो एक, एक चीज़ जो समझना चाहेंगे वो ये कि जो मार्केट शेयर है इस समय वो किस लेवल पर है, और आपका चाहे वो हम डोमेस्टिक मार्केट की बात करें या इंटरनेशनल मार्केट की बात करें, अगर आप वो आंकड़ा दे पाएं और अगर आप उसको बढ़ाने का प्लान कर रहे हैं तो किस तरह के कदम आपने उठाए हैं?
हाँ श्योर। सी, इंटरनेशनल मार्केट में कोई मार्केट शेयर कोई एक सिंगल एजेंसी ट्रैक नहीं करती है, लेकिन मैं आपको दो चीजें बताना चाहूंगा। एक ये कि KRBL India का नंबर वन बासमती Rice Export है। नंबर टू, KRBL की जो मेन ब्रांड है India Gate, ये वर्ल्ड का number one basmati rice brand है। तो इन दोनों चीजों से आपको अंदाजा लगेगा हमारी एक्सपोर्ट मार्केट में लीडरशिप का। डोमेस्टिक मार्केट में हमारा मार्केट शेयर कंटिन्यूअसली 32 टू 35% रहता है ट्रेडिशनल ट्रेड में, और हम इस मार्केट में भी पैकेज बासमती के मार्केट में मार्केट लीडर्स।
करेक्ट। जैन साहब, आपने चर्चा की शुरुआत में कहा कि राइस की कीमतें जो हैं वो फेवरेबल है। यहाँ पर आपने क्यू फोर में सात से आठ परसेंट तक का एक प्राइस हाइक लिया था। कमोडिटी की प्राइसेस अब धीरे धीरे नीचे आ रही हैं। क्या उम्मीद करें, कस्टमर्स को कोई फायदा होगा, कोई प्राइस कट लेने की उम्मीद आने वाले समय में?
नहीं जी, बिल्कुल, KRBL हमेशा यही फोकस करता है कि कस्टमर्स को एक फेयर प्राइस मिले, लेकिन आ, हमारी आगे प्राइस देने की क्षमता जो पैडी है, पैडी राइस का रॉ मटेरियल होता है, वो जिस भाव पे बाजार में मिलती है उससे सीमित है। इस साल मार्केट में ये हुआ है कि टोटल राइस के लिए राइस जिस एरिया पे उगाया जाता है पूरे भारत में, वो अभी रिसेंट जो अनुमान आया था अगस्त के बिगनिंग तक पिछले साल के मुकाबले करीब 13% कम एरिया में राइस उगाया गया है। तो जब राइस का प्रोडक्शन कम होगा तो जाहिर है कि उसका इम्पैक्ट प्राइसेस पे भी आएगा। इसलिए हमारा अनुमान यह है कि आगे फोरसीएबल फ्यूचर तक राइस के प्राइसेस फर्म ही रहेंगे।
तो मुझे अगले आने वाले महीनों में ऐसा नहीं लगता कि राइस का प्राइस बहुत नीचे आएगा, लेकिन आगे देखते हैं ये कैसा होता है।
चलिए ठीक है, ये तो वक्त बताएगा कि प्राइस कैसा होगा। एक आखिरी सवाल पूछूँगा जैन साहब आपसे। लास्ट ईयर हमने देखा था कि सेल्स पर, जो एक्सपोर्ट सेल्स है उन पर थोड़ा इंपैक्ट पड़ा था क्योंकि सऊदी अरेबिया और ईरान में जो है बिक्री नहीं हो पाई थी, आप नहीं एक्सपोर्ट कर पाए थे। कितना समय लगेगा उस झटके से उबरने में कंपनी को, और क्या कोई और नए मार्केट्स जो आप टारगेट कर रहे हैं फिलहाल?
देखिए, मैं कुछ आपके साथ नंबर शेयर करता हूँ। हमारा जो जून एंड के क्वार्टर में एक्सपोर्ट इससे पहले वाले क्वार्टर के मुकाबले 73% ऊपर था। तो जो चैलेंजेस हमें आए थे वो हमने ऑलरेडी एड्रेस कर लिए हैं। उसमें एक चैलेंज ये था कि जो हमारे डिस्ट्रीब्यूशन पार्टनर थे सऊदी में, वो हमने वो किसी वजह से पूरा माल नहीं उठा पा रहे थे, तो हमने इस साल के बिगनिंग में एक नया पार्टनर अपॉइंट किया सऊदी में, जिनका ऑफटेक काफी अच्छा है। दूसरा, हमें बाकी सऊदी के अलावा और भी कंट्रीज ग्लोबली में बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। इस वजह से जो एक्सपोर्ट्स में रिवाइवल है वो क्वार्टर वन में ऑलरेडी विजिबल है और हमारा अनुमान ये है कि ये साल एक्सपोर्ट्स के लिए FY22 से बहुत बेहतर जाना चाहिए। तो हम पॉजिटिव हैं एक्सपोर्ट्स के लेके करंट ईयर में।
ईयर में सिचुएशन सुधरने की उम्मीद है और बेहतर एक्सपोर्ट होने की उम्मीद पिछले साल के मुकाबले। बहुत बहुत शुक्रिया समय निकालकर आज ET Now Swadesh के साथ जुड़ने के लिए और हमसे ये खास चर्चा करने के लिए। KRBL का टॉप मैनेजमेंट आपको बता रहा है कि नए प्लांट्स खुल रहे हैं, नॉन बासमती सेगमेंट पर फोकस बढ़ रहा है और एक्सपोर्ट इस साल पिछले साल के मुकाबले बेहतर रहने की उम्मीद है। स्टॉक आपके सामने करीब 260 के आसपास आज एक अहम खबर की।